आचार्य नेमीचंद सिद्धांत चक्रवर्ती विरचित जीवकांड ग्रंथराज के स्वाध्याय में बहुत दिनों के अंतराल के बाद यह स्वाध्याय पुनः प्रारंभ हो रहा है। मार्गणाओं का वर्णन चल रहा था। गति मार्गणा, इंद्रिय मार्गणा का वर्णन करने के बाद में काय मार्गणा का वर्णन चल रहा था। काय माने शरीर होता है और वह काय त्रस और स्थावर के भेद से दो प्रकार की बताई जाती है, जिसमें सबसे पहले स्थावर काय का वर्णन चल रहा था और उसी वर्णन में जो दो प्रकार के कायों में भी स्थावर काय में जो जीव होते हैं उनमें भी एक विभाजन दो प्रकार से किया गया था कि पृथ्वी, जल, अग्नि और वायु ये अलग हैं और वनस्पतियों का कुछ जो विभाजन है, जो भेद प्रभेद हैं, उनका जो वर्णन है वो कुछ अलग है। इसलिए वनस्पति का एक जीवों का एक वर्णन अलग ढंग से यहाँ पर बताया जा रहा था और उसमें दो प्रकार की वनस्पतियाँ बताई गई थीं, एक प्रत्येक वनस्पति और एक साधारण वनस्पति। प्रत्येक में भी सप्रतिष्ठित और अप्रतिष्ठित की बात कही थी। ये सब प्रकरण पूर्ण हो चुका था जो प्रत्येक वनस्पति का था। अब यहाँ से साधारण वनस्पति का एक जीवों का जो वर्णन है वो प्रारंभ होना था और उसी को गाथा नंबर 191 से प्रारंभ किया जाता है। हम्म, 191। साहारणोदयेन निगोद शरीरा हवन्ति सामन्ना ते पुण दुविहा जीवा बादर सुहुमाति विन्नेया। यहाँ कहा जा रहा है साहारणोदयेन, साधारण नामकर्म के उदय से निगोद शरीरा यानी निगोद शरीर वाले जीव, हवंती माने होते हैं, सामान्य माने सामान्य रूप से वही निगोद जीव कहलाते हैं। ते पुण दुविहा जीवा, वे जीव दो प्रकार के हैं, बादर सुहमा इति विन्नया, एक बादर और एक सूक्ष्म।
यहाँ पर मुख्य रूप से यह बताया गया है कि साधारण नाम कर्म के उदय के कारण से निगोद शरीर होते हैं। निगोद का मतलब क्या होता है? उसमें दो शब्द हैं, नी और गोद। नी माने नियम से, निश्चित रूप से। गोद माने होता है स्थान या क्षेत्र। तो जिस स्थान में, जिस क्षेत्र में नियम से अनंत अनंत जीवों का रहना होता है, उन्हीं स्थान या क्षेत्र को निगोद कहा जाता है। क्या कहा गया? निगोद का मतलब क्या हुआ? नियम से निश्चित रूप से जहां पर अनंत अनंत जीवों का वास रहे, उस क्षेत्र में या उस स्थान में उसको कहा जाता है निगोद। तो ये जो निगोद शरीर भी है और निगोद जीव भी है, क्योंकि जिनका इस तरह से शरीर होगा उन्हीं जीवों को निगोद जीव भी कहा जाएगा। लेकिन मुख्य रूप से देखा जाए तो यहाँ पर शरीर की बात है, इसलिए यहाँ पर निगोद शरीरा लिखा है। और आपको अगर नाम कर्म की प्रकृतियों के बारे में पता होगा तो वहाँ पर भी दो प्रकार के नाम कर्म बताए जाते हैं। एक साधारण शरीर नाम कर्म होता है और एक प्रत्येक शरीर नाम कर्म होता है, है ना। नाम कर्म की तत्वार्थ सूत्र में आपने प्रकृतियां पढ़ी होंगी, तो उसमें एक साधारण शरीर नाम कर्म अलग है और प्रत्येक शरीर नाम कर्म अलग है। तो जो साधारण शरीर नाम कर्म के उदय से जो जीव बनते हैं वो निगोद शरीर वाले होते हैं। निगोद शरीर वाले किस कौन से जीव होंगे? साधारण शरीर नाम कर्म के उदय से। तो जो साधारण शरीर नाम कर्म के उदय से हुए वो निगोद शरीर हो गए, और वह जो निगोद शरीर होते हैं वो सामान्य होते हैं। सामान्य माने वही निगोद जीव सभी अपने जितने भी शरीर आदि बनाने के कार्य करते हैं वो सभी समानता के साथ करते हैं। सामान्य का मतलब क्या होता है? समानता से जो चले वो सामान्य है। क्या समझ आ रहा है? हाँ, एक समानता उनके उस प्रोसेस में भी हो और उनके टाइम में भी हो, तो उनको कहते हैं साधारण शरीर वाले जीव। तो उनका वह सामान्य रूप से ही सभी प्रकार का जो कार्य होता है वो आगे बताया जाना है। यहाँ सिर्फ उसको परिभाषित किया गया है कि हम ये ध्यान में रखें कि निगोद जो शरीर हैं और निगोद शरीर को धारण करने वाले जो निगोद जीव हैं उनमें मुख्य हेतु क्या है, तो वह है उनके अंदर साधारण नाम कर्म का उदय होना, जिसके कारण से उन्हें ऐसा शरीर मिलता है। वहाँ पर उनका जन्म होता है जहाँ पर अनंत अनंत जीव एक साथ जन्म इत्यादि करते हैं।
ऐसे ये निगोद शरीर दो प्रकार के होते हैं। ये निगोद जीवों का दो प्रकार से बंटवारा हो जाता है, एक बादर होते हैं और एक सूक्ष्म होते हैं। यानी उन निगोद जीवों में भी ऐसे भी जीव हैं जो किसी के द्वारा ना घात को प्राप्त होते हैं और ना किसी को घात करते हैं, वो कहलाएंगे सूक्ष्म निगोद। और जो निगोद दूसरों से घात को प्राप्त हों और दूसरों को घात पहुंचाएं वो कहलाएंगे बादर निगोद जीव। ऐसे इन दो प्रकार के जीवों का यहाँ पर वर्णन करने के बाद में अब यहाँ ये बताया जाना है कि इन्हें हम सामान्य क्यों कहते हैं, इन्हें हम साधारण संज्ञा से क्यों पुकारते हैं, क्या साधारण होता है इनके अंदर, तो उसको बताने के लिए आगे गाथा नंबर 192 ये आती है। साहारण माहारो साहारण पाण माण पाण गहणम च साहारण जीवाणम साहारण लक्षणम भड़ियम। यहाँ कहा जा रहा है इनका आहार जो है वो साधारण है। साहारणम आण पाण ग्रहणम, इनका आन पान का ग्रहण करना माने श्वासोच्छ्वास का ग्रहण करना भी साधारण है। अपचा शब्द से जो बचा रह गया वो सब लगा लेना है। ऐसे साधारण जीवों का ये साहारणम लक्षणम बढ़ियम, ये साधारण लक्षण कहा गया है। अब आपको यहाँ पर चा शब्द से क्या लगा लेना है? आहार कहने से तो आहार पर्याप्ति आ जाती है, हुँ? क्योंकि जब भी कोई निगोद जीव कहीं पर भी अपना जन्म लेगा, भव के प्रथम समय में कहीं पर भी शरण शरीर धारण करेगा, तो उस समय पर वह सबसे पहले अपनी पर्याप्तियों को पूर्ण करेगा। तो पर्याप्तियां जो जीव की होंगी वो जीव की पर्याप्तियां भी साधारण रूप से माने सामान्य रूप से एक साथ ही पूरी होंगी। तो उनका आहार, आहार के बाद कौन सी पर्याप्ति? शरीर, और शरीर के बाद पहले इंद्रिय और फिर उसके बाद में श्वासोच्छ्वास। ये चार पर्याप्तियां एक इंद्रिय निगोद जीव की होंगी और इन्हीं चारों पर्याप्तियों को भी वह साधारण रूप से ही पूर्ण करेगा। यानी कि अनंत जीवों के साथ में यह आहार आदि की ये पर्याप्तियों की पूर्णता का ये कार्य एक साथ चलेगा। इसका मतलब क्या हुआ? ये समझना आना चाहिए कि आहार पर्याप्ति भी साधारण है, माने अनंत जीव सामान्य रूप से एक साथ एक समान आहार पर्याप्ति को करते हैं। फिर आहार पर्याप्ति के बाद में शरीर पर्याप्ति, वो भी अनंत जीव एक साथ एक काल में शरीर पर्याप्ति को करेंगे। फिर उसके बाद में इंद्रिय पर्याप्ति का काम भी एक साथ अनंत जीव एक समान रूप से एक काल में करेंगे। और फिर उसके बाद में श्वासोच्छ्वास ग्रहण की जो कार्य है वो भी एक साथ अनंत जीवों का एक सदृश एक काल में वह पर्याप्ति का काम होगा। इसका मतलब क्या हो गया कि अगर मान के चलो अनंत जीव एक साथ आहार पर्याप्ति को पूर्ण कर रहे हैं तो एक समय में एक साथ सबकी आहार पर्याप्ति प्रारंभ होगी। और आहार पर्याप्ति का काम क्या होता है? जो आहार वर्गणाएं हैं वह आहार वर्गणाएं जो खल और रस भाग के रूप में शरीर में परिणमन करने की जिनके अंदर योग्यता आ जाती है, उस तरह की योग्यता की प्राप्ति हो जाना। शरीर पर्याप्ति से शरीर बनेगा, इंद्रिय पर्याप्तियों से इंद्रिय की रचना होगी और श्वासोच्छ्वास पर्याप्ति से वो श्वासोच्छ्वास की क्रिया करेंगे। इस तरह से जो एक जीव करेगा वही अनंत जीव करेंगे। और अनंत जीवों का इस तरह से एक साथ एक ही काल में सबका ये पर्याप्ति ग्रहण करने का काल सामान्य रूप से होगा, इसलिए इनको साधारण जीव कहा जाता है। यानी जीव तो अनंत हैं और शरीर एक है, और उस शरीर को बनाने वाले जीव भी अनंत हैं। आहार पर्याप्ति की रचना भी एक साथ अनंत जीवों की होगी। प्रथम समय में जो आहार पर्याप्ति को शुरू करेगा ऐसे अनंत जीव होंगे जो एक साथ आहार पर्याप्ति को शुरू करेंगे, और फिर द्वितीय समय में दूसरे जीव होंगे, वो भी अनंत जीव होंगे, वो भी आहार पर्याप्ति को शुरू करेंगे, लेकिन वो पहले वाले जीवों के साथ मिलकर के करेंगे, लेकिन उनकी वो आहार पर्याप्ति भिन्न समय में संपादित होगी। ऐसे तीसरे समय में अलग होंगे। इस तरीके से इन जीवों का साधारण रूप से माने एक समान रूप से आहार, शरीर, इंद्रिय और श्वासोच्छ्वास पर्याप्ति का ये क्रम चलता है, इसलिए इनको साधारण जीव कहा जाता है। ये सभी जीव एक साथ ये सब काम करते हैं, ठीक है ना। अब इसमें कैसे इनकी प्रक्रिया चलती है उसके लिए ये गाथा आगे की बताई जाती है। 193 जत्थे कमरई जीवो तत्थदुमरणम हवे अनंताणम वक्कमई जत्थ एको वक्कमणम तत्थणंताणम जत्थ माने जहां, एक माने एक जीव, मरई माने मरता है जीव, तत्थ माने वहां, मरणम हवे मरण होता है, अनंताणम वहां अनंतों का मरण होता है। जहां एक मरण करता है जीव वहां पर अनंत जीवों का मरण होता है। वक्कमई जत्थ एक को, जहां पर एक जीव जन्म लेता है वहां पर वक्कमणम तत्थ अनंताणम, वहां पर अनंत जीवों का जन्म होता है। क्या समझ में आया? यानी जिस समय पर एक जीव जन्म लेगा उस समय पर अनंत जीव उसके साथ में जन्म लेंगे। कोई भी साधारण जीव ऐसा नहीं होगा कि वो अकेला अकेला जन्म ले ले, और ना कोई ऐसा जीव होगा जो अकेला मरण को प्राप्त हो जाए। एक जीव का मरण होगा तो अनंत जीव मरेंगे, एक जीव का जन्म होगा अनंत जीव जिएंगे। या यूं कह लो कि अनंत जीवों का जन्म होगा तो एक जीव भी उसके साथ में जन्म ले रहा होगा, अनंत जीवों का मरण होगा तो एक जीव भी उसके साथ में मर रहा होगा। अब जब ये इस तरह से प्रक्रिया चलती है तो इसमें यह भी बताया जाता है कि जहां पर ये जीव जन्म और मरण करते हैं वो जीव दोनों प्रकार के हो सकते हैं, एक पर्याप्तक भी होते हैं और अपर्याप्तक भी होते हैं। तो पर्याप्तकों की प्रक्रिया अपनी अलग रहती है, अपर्याप्तकों की अलग रहती है। तो इसमें यह जानना विशेष रूप से कि जहां पर ऐसे अनंत जीवों का जन्म होगा तो वो अनंत जीवों के जन्म में या तो पर्याप्तक अनंत जीवों का जन्म होगा या अपर्याप्तक, दोनों का मिश्र नहीं होगा। एक साथ में एक काल में जहां पर ये जन्म होगा तो या तो पर्याप्तक जीवों का एक साथ जानना या अपर्याप्तक जीवों का, मिश्र रूप में नहीं होगा। तो मिश्र रूप के अभाव के लिए ही ये बताया जा रहा है कि जहां पर एक जीव जन्म लेता है वहां पर अनंत जीव, चाहे वो पर्याप्त रूप में भी जन्म ले सकते हैं और अपर्याप्त रूप में, वो उनका अलग अलग रहेगा। मरण भी इसी तरीके से होगा, जहां पर एक पर्याप्तक जीव का मरण होगा वहां पर अनंत पर्याप्तक जीवों का मरण हो जाएगा। तो ये एक के साथ में अनंत। अब इससे आप ये समझ सकते हैं कि जैसे मान लो एक शरीर के योग्य जो योग आदि की क्रियाएं होती हैं जिनके माध्यम से यह आहार वर्गणा आदि को ग्रहण करते हैं, तो एक जीव जिस योग के साथ में उन आहार आदि वर्गणाओं को ग्रहण कर रहा होगा, अपनी पर्याप्तियां बना रहा होगा, अनंत जीव भी उसी तरीके से उसके साथ में उन पर्याप्तियों की रचना कर रहेंगे। सबका एक जैसा। ये दुर्लभ है कि सामान्य है? है? ये सामान्य है। समझ आ रहा है? एक साथ बहुत से लोगों का मर जाना, एक साथ बहुत से लोगों का जन्म ले लेना, ये सामान्य है कि विशेष है? ये सामान्य है। इसे आप दुर्लभ कहोगे कि बहुत ही सुलभ कहोगे? ये सुलभ है। समझ आ रहा है? क्योंकि किसी को भी रोग हो, किसी को भी कुछ भी हो जाए, लेकिन अगर कभी हम ऐसी दुर्घटना देखते हैं कि जहां पर एक साथ अनेक जीव मरण को प्राप्त हो जाते हैं, तो हम उस घटना को देख करके ये समझते हैं कि इन सब जीवों का एक साथ ही कुछ ना कुछ इस तरह से है ना संबंध था, इनकी एक साथ अकाल मृत्यु होनी थी, इनका एक साथ पाप कर्म का उदय आना था। इस तरह से हम जब उस घटना को देखते हैं तो वो अपने आप में घटना विशेष होते हुए भी मृत्यु सामान्य तरीके से होना अच्छी नहीं मानी जाती है। नहीं समझे? रोग भले ही कोरोना से हॉस्पिटल भरे पड़े हों, लेकिन अपने अपने टाइम पर आदमी मरे अलग अलग टाइम पर तो ठीक है, लेकिन एक साथ मर जाएं पचास, पच्चीस, बीस, सौ, समझ आ रहा है? तो फिर क्या होता है? मतलब ये देखने में आता है कि ये कहीं ना कहीं ये जो एक साथ मृत्यु हुई, माने एक साथ इनके पाप कर्म का उदय आया, इसे एक दृष्टि से देखें तो ये एक तरह से मतलब हीन जीवों का, निम्न जीवों का या साधारण जीवों का ये काम होता है। जो विशिष्ट जीव होगा वो अपनी विशिष्ट आयु के साथ अपने अलग अलग समय पर अलग अलग मृत्यु को प्राप्त होगा। समझ में आ रहा है? आप लोग विशिष्ट हैं कि सामान्य? आपका तो केवल उदाहरण दिया जा रहा है सामान्य और विशेष को समझने के लिए, है ना? आप हैं तो विशेष, लेकिन आपके साथ भी कभी कभी सामान्यपना घटित हो सकता है, हो जाता है। लेकिन जब कभी ऐसा सामान्य हो जाता है तो हमारी दृष्टि में क्या आता है? ये सब एक जैसे एक घटना से मरण को प्राप्त हो गए, यानी ये सभी एक समान मतलब पाप कर्म के उदय वाले थे। तो जो पाप और पुण्य को जानता है वो इस बात की फीलिंग ले आता है अपने अंदर कि इनमें कोई विशेषता नहीं थी जो इनमें एक भी नहीं बच पाया, सभी मरण को प्राप्त हो गए। ऐसी फीलिंग आती ना जब कभी कोई घटना हो जाती है, ग्लेशियर फट गया था, है ना, एक जगह कहीं वो किसी के मरण में गए थे, है ना, शमशान घाट पे ही जो है वो ऊपर से छत टूट पड़ी थी, है ना, पच्चीस तीस लोग उसी समय पर। तो मतलब कि इस तरीके की घटनाएं देख कर के हमें घटनाएं तो विशेष लगती हैं, लेकिन अगर हम जीवों की बात बारे में देखें तो जो पुण्य और पाप को जानते हैं उन्हें लगता है कि ये सब जीव एक समान तरह के पाप कर्म के उदय वाले थे। और इसकी सिद्धि इस तरह से भी होती है कि जैसे आप देखते हो कि बहुत सारे जीव एक साथ मछलियां काटते हैं, समझ आ रहा है, मुर्गियां काटते हैं। तो जब बहुत सारे जीवों का एक साथ इस तरीके से वध करते हैं तो ऐसे जीव भी बहुत सारे होते हैं, लाइन से बैठे रहते हैं। कई जगह पर आप देखोगे मछलियां काटने वाले, मुर्गियां काटने वाले इस तरीके से लाइन से बैठे रहते हैं दुकानों पर। तो जब इनके इस तरह से पाप कर्म के बंध होते हैं तो वही पाप कर्म के बंध का जब उदय आता है तो इस तरीके की संयोजना बन जाना कोई दुर्लभ बात नहीं है।
समझ आ रहा है? लोग अपने अपने परिवार के लिए रोते जरूर हैं, लेकिन जब जीव ने कर्म के बंद किए होते हैं तब सब एक जैसे पाप के बंद कर रहे होते हैं, तो उन्हीं के फलस्वरूप इस तरीके की हमें परिणतियां देखने को मिलती हैं। तो ये तो हम त्रस जीवों का उदाहरण देकर के आपको बता रहे हैं। अब यहाँ देखो आप कि अनंत जीव हैं, हम तो 20 25 30 कहीं 100 मर गए, 200 मर गए, 300 मर गए, समझ आ रहा है। वो उत्तराखंड में ग्लेशियर फटने से पहले भी एक बार कुछ हुआ था, हरिद्वार की तरफ, तब भी चलो लाखों मर गए। तो ये लाखों 2 लाख ये तो चलो बड़े जीव हैं, मनुष्य हैं, इसलिए इनकी गिनती भी बहुत लगती है, है ना, बहुत बड़ा एक आपदा कही जाती है। लेकिन ये अनंत जीव है, आप समझें। और इन अनंत जीवों में हर जीव का हर समय पर, अब जहां पर एक जीव का जन्म हो रहा है वहीं पर अनंत जीव जन्म ले रहे हैं, और वहीं पर उसी समय पर अनंत जीवों का एक जीव के साथ मरण भी हो रहा है। क्या लिखा है? तथ्येक मरई जीवो तत्थदु मरणम हवे अनंताणम। जहां पर एक का मरण होगा वहां अनंत का मरण हो रहा है, और वहीं पर एक का जन्म हो रहा है तो अनंत का जन्म हो रहा है। तो ये जन्म अनंत का और अनंत का मरण एक ही शरीर में हर समय चलता रहता है। क्या समझ में आ रहा है? निगोद जीव अनंत की संख्या में हर समय पर एक ही शरीर में जन्म भी ले रहे हैं और हर समय पर मरण को भी प्राप्त हो रहे हैं। अब ये जन्म भी मरण भी, जन्म भी मरण भी कब तक चलता है? तो आचार्य कहते हैं इनकी भी एक काय स्थिति होती है, माने एक काय बनी है तो उसकी भी एक उत्कृष्ट काय स्थिति होती है। समझ आ रहा है ना? काय स्थिति समझते हैं ना? माने एक ही काय में बार बार जन्म लेने वाले जीवों की संख्या। जैसे मान लो कोई स्थावर काय में ही बार बार जन्म ले तो उसे कहेंगे स्थावर काय की स्थिति। भले ही वो जन्म लेने के बाद में मरण हो रहा है, फिर नई पर्याय आ रही है, लेकिन जन्म कहाँ हो रहा है? स्थावर काय में। तो वो उसकी काय स्थिति कही जाती है। इसी तरीके से निगोदों में ही बार बार जन्म लेना, निगोदों में ही बार बार मरण करना, ऐसी ये उत्कृष्ट काय स्थिति असंख्यात सागरोपम कोटा कोटि काल तक चलती रहती है। है? जीव की मतलब उस शरीर के साथ में उस शरीर की काय स्थिति बताई जा रही है। उत्कृष्ट काय स्थिति निगोद शरीर वाले जीवों की, जैसे उसमें जन्म मरण का एक क्रम, शरीर तो एक ही है, अब उसी में अनंत जीव मर रहे हैं, अनंत जीव जी रहे हैं। तो जो ऐसे अलग अलग गुच्छे होते हैं उनमें से एक गुच्छे की बात समझ लो कि एक आश्रित, जैसे एक बिल्डिंग है तो एक बिल्डिंग में रहने वाले मान लो पचास लोग हैं, समझ आ रहा है? तो वह पचास लोगों में हमेशा वह आना और जाना, तो वह उन पचास लोगों का एक साथ एक ग्रुप कहलाएगा। अब वो उस, उसी स्थान पर उसी बिल्डिंग में कब तक जन्म मरण करता रहेगा, कब तक रहेगा? तो एक ही शरीर में उत्कृष्ट काय स्थिति उसकी असंख्यात सागरोपम कोटा कोटि काल तक बताई जाती है। समझ आ रहा है, है ना? कोटा कोटि माने करोड़ करोड़ वर्ष। हाँ, मतलब कि असंख्यात लोक प्रमाण जो समय होते हैं उतने समय प्रमाण ये स्थिति हो जाती है। अब इतनी समय तक ये एक ही शरीर में ये क्रम चलता रहता है, उसके बाद में उस क्रम में कुछ अंतर भी आ सकता है, आता है। माने वो शरीर नष्ट हो सकता है, दूसरा शरीर फिर वो अपना दूसरा शरीर बनाए, लेकिन एक ही शरीर में, जैसे कहते हैं कि एक शरीर कब तक सड़ता रहेगा, कब तक गलता रहेगा, जब तक कि वो पूरा का पूरा सड़ ना जाए, पूरा का पूरा मट ना जाए, तब तक, है ना। समझने के लिए तो एक शरीर जब तक उसमें ये जीवों की उत्पत्ति हो रही तो कब तक होती रहेगी, तो असंख्यात, है ना, सागरोपम कोटा कोटि काल तक ये एक शरीर के साथ में अनंत अनंत जीवों की उत्पत्ति होती रहती है। अब उस उत्पत्ति का भी अलग-अलग ढंग से क्रम शास्त्रों में और भी वर्णित है कि जैसे संख्या भी उनकी जो है वो पहले कुछ कम होती चली जाती है थोड़ी थोड़ी, बीच में कुछ अंतर भी पड़ जाता है, फिर बाद में फिर वही संख्या शुरू हो जाती है। तो इसे सांतर निरंतर उत्पत्ति का क्रम कहा जाता है। माने बीच में कुछ अंतर भी आ सकता है लेकिन वो उत्पत्ति बनी रहेगी, कुछ समय का बीच में अंतर भी आ जाएगा तो भी वो उत्पत्ति बनी रहेगी। इस तरह के वो सांतर निरंतर उत्पत्ति का ये क्रम चलता रहता है और यही जन्म मरण का क्रम उनका अनंत काल तक, क्या कहें, असंख्यात सागरोपम भी अपनी दृष्टि में अनंत ही काल हो गया, है ना, असंख्यात सागरोपम, समझ आ रहा है। इस तरह का ये निगोद जीवों का ये क्रम चलता रहता है। अब ये निगोद जीवों की स्थितियां हैं उत्कृष्ट रूप से एक काय की स्थिति बताई जा रही है, है ना। निगोद पर्याय में तो रहने का समय अलग होता है, लेकिन एक काय है जिसमें वो जीव, जैसे मान लो एक ऐसे मान के चलो, जैसे आप लोग अचार बनाते हो ना, है, अब वो अचार का जो आपने मटेरियल तैयार किया है ना, जिस कं, कंटर कंटेनर क्या बोलते हो, है ना, है ना, वही हमें समझ में आता है कंटेनर को ही आप लोग अपनी भाषा में कंटर वंटर बोलने लग जाते हो, है ना। हाँ, तो जिस बर्तन में आपने वह सब मिक्सिंग किया जिन चीज़ों का, राई है, है ना, नमक है, वो जो अमिया है, है ना, और वो सब चीज़ें आपने मिक्सिंग करके उसमें आपने उसको बनाने का शुरू कर दिया। अब उसमें जीवों की उत्पत्ति होना शुरू हुई। अब वो कब तक होती रहेगी, कब तक होती रहेगी? जब तक अचार रहेगा। जब तक उस अचार का एक पीस भी रहेगा तब तक उसमें उसी जीवों की जो उत्पत्ति हुई थी वैसे ही अनंत अनंत जीवों की उसमें उत्पत्ति बनी रहेगी, तो वो एक काय कहलाएगी। समझ आ रहा है? जिसने एक कंटर में रख करके एक अचार बनाने की एक प्रक्रिया आई, वो एक काय स्थिति हो गई।
है ना। अगर मान लो आपने उसको, हो सकता है धोया ही ना हो पूरे साल भर तक, पूरे साल भर उसी में से आप बनाते रहे, फिर फिर आमियाँ डाल दी, फिर कुछ, फिर खत्म हो गया, फिर उसी में डाल दिया, और ऐसे करके आप जो है उसको बनाए रखे रहे, तो वो उसकी एक काय स्थिति बन गई। माने जो पिछला था वो मिटा नहीं, वो एक ही शरीर था, उसी में अन्य अन्य चीजें, अन्य अन्य जो है जीव उत्पत्ति हो रही है। समझने के लिए, है ना, जिस ऐसा भी तो होता है, किसी ने मान लो आप अपने घर के तो चलो अचार खत्म भी कर लोगे, लेकिन जहाँ बनते हैं दुकानों में या कहीं जगहों पर, है ना, जैसे हलवाइयों के लिए कहा जाता है, है ना, कि वो केवल एक दिवाली पे ही बस जो है <laughs> उनका वो मटका धुलता है जिसमें से वो जलेबी बनाई जाती है। समझ आ रहा है ना? हाँ, तो ये उनकी उत्कृष्ट काय स्थिति कहलाई। काय स्थिति समझ में आ रही ना, है ना, कि उत्कृष्ट काय स्थिति दीपावली पर अगर मटका धुलता है या दूसरा बदलता है तो एक वर्ष की वो काय स्थिति हो गई। अब उसमें कितनी बार जलेबी बनी, कितनी मैदा उसमें डली, कितनी मैदाओं में कितने जीव पड़े, और उसमें जीव के जीव, जीव के जीव उत्पन्न होते रहते हैं, एक साल तक चल रहे हैं। ऐसे ही एक काय के साथ में ऐसे अनंत जीवों की उत्पत्ति और मरण प्रति समय होते होते भी उत्कृष्ट काय स्थिति इनकी असंख्यात कोटा कोटि सागरोपम काल तक बनी रहती है, तब जाकर के वो एक काय पूर्ण होती है। तो ये समझें आप कि साधारण जीवों का इस तरह से ही जन्म और मरण होता है, और इन साधारण जीवों की ये जो उत्पत्ति का क्रम बताया गया है यह इसी तरह से हमें जानना चाहिए जैसा कि हमें इन श्लोकों में बताया गया है। ठीक है ना। अभी ये करण, अभी ये वर्णन थोड़ा सा और भी बाकी है, है ना। अब थोड़ा धीरे धीरे आप लोग सुने, एक साथ बहुत सारा पढ़ेंगे तो फिर अभी आपके अभ्यास बहुत दिनों से छूटा है तो थोड़ा सा आपको दिक्कत होगी, इसलिए अभी इतना ही पर्याप्त है। बोलो महावीर भगवान की।